मैंने उसको जब जब देखा, लोहा देखा, लोहे जैसा चलते देखा, ढलते देखा, गलते देखा, तपते देखा, मैंने उसको गोली जैसा चलते देखा। नमस्कार मेरे प्यारे भाई बहनों, मैं आपका अपना भाई विवेक पांडे स्वागत और अभिनंदन करता हूं आपका TargetOn के इस जबरदस्त यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आपके सामने तीन चार बेहतरीन मुद्दों पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं, जिन मुद्दों को लेकर के आप बहुत परेशान रहते हैं कि सर सबसे पहली चीज कि हमें यह बताइए कि टाइपिंग कब से शुरू करनी चाहिए, टाइपिंग के लिए जो जा-, जरूरी जानकारी है वो हमें कैसे प्राप्त होगी। दूसरी चीज, किन चीजों को पढ़ करके हम सर्वाधिक अंक ले आ सकते हैं। और तीसरा पॉइंट मैं इस पर बात करना चाहूंगा, थोड़ी सी चर्चा करूंगा, एक थोड़ी सी वार्ता आपसे करना चाहूंगा, जिसमें मैं ये बताना चाहूंगा वार्ता के माध्यम से कि प्रीवियस, प्रीवियस ईयर का कट ऑफ कितना रहा है, जिसके माध्यम से आपको एक अंदाजा लगेगा, एक आइडिया लगेगा कि सर कैसे पढ़ाई करें कि इतने अंक हमारे मिल जाएं। और आपको अपनी वास्तविक स्थिति का पता आपसे ज्यादा किसी को नहीं होता है कि आप कितने पानी में हैं। ना ये हमें पता है, ना ये आपके किसी इष्ट मित्र को पता है, केवल और केवल आपको पता है। और मैं आपसे वार्ता करने वाला हूं कि हम आपकी इसमें कैसे मदद कर सकते हैं, हमारी बैच में और हमारी कक्षाओं में हमारे प्यारे विद्यार्थियों को हम किस प्रकार मदद करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि आपके सामने हमारे माननीय आदरणीय संदीप सर के माध्यम से आपको गणित की कक्षाएं दी जा रही हैं, ज्योग्राफी, अ, की कक्षाएं आपको गौरव रंजन सर के द्वारा दी जाएंगी, हिस्ट्री गौरव पांडे सर के द्वारा दी जाएगी, मैथ में आपको शुभम सर और संदीप सर तो रहेंगे ही रहेंगे श्रेष्ठ, और सर के साथ शुभम सर भी रहेंगे जो आपकी मदद करेंगे। मैं विवेक पांडे आपको हिंदी के लिए मिलूंगा और इंग्लिश के लिए हमारे अजय शुक्ला सर मिलेंगे, साइंस के लिए एनके सर मिल जाएंगे आपको, पॉलिटी के लिए केजीएफ सर मिलेंगे। तो इतनी सारी, अ, बेहतरीन फैकल्टीज आपको कितना मदद करेंगी, कैसे मदद करेंगी, इन सारे वार्ता पर हम बात करेंगे आपसे, इन सारे मुद्दों पर हम चर्चा करने वाले हैं। और आपको जो शेड्यूल दिया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि आपकी सबसे पहली क्लास 9 बजे लगाई जाती है, दूसरी कक्षा आपकी 11 बजे चलती है मैथ्स की, तीसरी क्लास आपकी पॉलिटी की होती है और चौथी क्लास आपकी 2 बजे होती है एनके सर की साइंस की, और 3 बजे मैं आपके साथ जुड़ता हूं इलाहाबाद हाईकोर्ट की कक्षाओं को लेकर के हिंदी के लिए। तो इस तरह आपका बेहतरीन शेड्यूल आपके सामने आपको मिलता है। और, अ, Group C और ग्रुप डी के लिए हमारी एक ही बैच होगी जिसमें हम आपको 5 घंटे की डेली क्लास देंगे, आपको प्रिंटेड नोट्स देंगे जो आपको एक प्रैक्टिस सेशन की तरह आपकी मदद करेंगे, जिसमें आपको कंप्लीट प्रैक्टिस सेशंस दिए जाते हैं। आपको चैप्टर वाइज प्रैक्टिस दी जाएगी जिससे आप जो भी चैप्टर हमसे पढ़ते हैं उसके माध्यम से ये समझ पाए कि आपने जो पढ़ा है उसके आधार पर आप कितने प्रश्नों को सही और सटीक कर पा रहे हैं और कहां पर आपको डाउट आ रहा है, क्योंकि डाउट सेशन भी हम आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं और उस डाउट सेशन के माध्यम से हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करते हैं। हफ्ते में एक दिन हमारा डाउट सेशन होता है जिसमें हम प्यारे भाई बहनों की सारी समस्याओं का निदान करते हैं। अगली बात हो गई 50 मॉक सेशन आपको दिए जाते हैं, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को और सुदृढ़ और व्यवस्थित बना पाते हैं। तत्पश्चात हम आपकी टेस्ट सीरीज भी आपको देते हैं, जिसके माध्यम से आप अपने आप को इतना तैयार कर लें कि परीक्षा में बाकी विद्यार्थियों से आप अलग करके जाएं। देखिए, परीक्षा इस बात का द्योतक होती है कि आपने वर्ष भर अपने ऊपर कितना काम किया है, इस बात की परीक्षा होती है वहां पर। इस बात की परीक्षा नहीं कि आपने सिलेबस को कितना बेहतर तरीके से कंप्लीट किया है, बल्कि इस बात की आपने अपने ऊपर कितना काम किया है। तो अपने ऊपर काम करने का केवल एक ही द्योतक होता है। बैच बहुत सारे भाई बहन लेंगे, दुनिया भर के बैचेस आपको उपलब्ध हैं, दुनिया भर की पुस्तकें उपलब्ध हैं, लेकिन उन भाई बहनों का क्या होगा जो दुनिया भर की पुस्तकें पढ़ चुके हैं, सिलेबस पढ़ चुके हैं, लंबी तैयारी कर चुके हैं, वो अपने ऊपर काम ऐसे करेंगे और हम आपकी इसमें पूरी मदद करते हैं। बेहतरीन क्लास, बेहतरीन नोट्स, बेहतरीन पीडीएफ, बेहतरीन कंटेंट और वो प्रश्न जो बार बार रिपीट होते हैं, जिनकी अत्यधिक संभावना है कि वो इस बार भी दिखेंगे, उनको आपके सामने लेकर के आते हैं और पर्दा खोलते हैं इन परीक्षाओं के ऊपर से और आपको लेकर के आते हैं और दिखाते हैं कि देखो ये प्रश्न है जो लगातार रिपीट होता आया है, प्राचीन काल से रिपीटेड क्वेश्चन है और इसके इर्द गिर्द घूमते हुए ऐसे सवाल आपको मिलते हैं, वो सब आपको मिल जाएंगे हमारे नोट्स में, की प्रिंटेड नोट्स में, चैप्टर वाइज प्रैक्टिस में, डाउट सेशन में। आपसे हम वार्ता करते हैं हमारे प्रत्येक अध्यापक, हम सभी, कि आपको क्या समस्या रह गई, इस चैप्टर को हमने पढ़ाया तो इसमें हम आपकी अब कैसे मदद कर सकते हैं। आप बोलते हैं और हम सुनते हैं और उसके आंसर करते हैं। फिर उसके बाद जो है हम आपका कंप्लीट रिवीजन कराते हैं और आगे बढ़ता हूं आप लोगों के लिए और भी बेहतरीन चीजें हैं। अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो इन नंबरों पर आप इनमें से किसी भी नंबर पर फोन करके हमारे काउंसलर से बात कर सकते हैं। और अब मैं आता हूं अपने मुद्दे पर कि मुझे आपसे बातें क्या करनी है। प्यारे भाई बहनों, इतना बेहतरीन टॉपिक मैं आपके सामने लेकर के आया हूं, आप बने रहिए और मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, मैं आपको सभी तथ्य समझा दूंगा। देखिए, आप इलाहाबाद हाईकोर्ट की परीक्षा देने जा रहे हैं जिसमें आपका ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई होगा। आप इन फॉर्म्स को भरे होंगे जिसमें स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड की नौकरी आती है, जिसमें हिंदी के लिए आठ सौ इक्यासी पद, अंग्रेजी के लिए तीन सौ पांच पद और जूनियर असिस्टेंट के लिए आठ सौ उन्नीस पद, ट्रेड अप्रेंटिस के लिए दो सौ दो पद और ड्राइवर और ग्रुप डी के लिए आपके सोलह सौ निन्यानवे पद आपको देखने को मिलते हैं। ड्राइवर के आपको छत्तीस पद देखने को मिलते हैं, जिसका स्टेज वन, ग्रुप डी के लिए आपका स्टेज वन और स्टेज टू दोनों रखा जाएगा। ये इस बात का द्योतक है कि परीक्षा कितनी बहुआयामी, क्योंकि ये एक ऐसा पद होता है जिसमें लिंक लगाने के लिए लोग ज्यादा परेशान होते हैं, इसलिए इसके दो स्टेजेस पर इसको बांट दिया गया है, स्टेज वन और स्टेज टू, कि अगर गलती से कोई अगर तुक्का तक्का लगा के स्टेज वन पार भी कर गया तो स्टेज टू में आगे नहीं बढ़ पाएगा। और तो और आपको मैं और डिटेल में समझाता हूं, अगर आप इसको और बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं तो जरा हमारे सामने आइए और मैं आपको जो दो हज़ार अठारह 19 में जो फॉर्म निकले हुए थे उसके बारे में जरा अच्छे से बता देता हूं। 2018-19 में जिन भाई बहनों ने इन पदों को भरा होगा, और ड्राइवर के लिए अगर आप देखना चाहते हैं तो देखिए स्टेज वन का जो मेरिट गया था वो जनरल कैटेगरी का मेरिट जो है अट्ठासी अंक था 100 में से। सोचिए, सोच कर देखिए कि ग्रुप डी का जो मेरिट है जनरल कैटेगरी का वो 88 जा रहा है। सोच करके देखिए आप कि किस तरह का एक स्तर आप देख पा रहे होंगे परीक्षाओं को लेकर के। ये 2018-19 की बात है, मत भूलिएगा कि हम 2022 में हैं और 2023 में जल्द प्रवेश कर जाएंगे। जब आपकी परीक्षा होगी तो आप 2023 में प्रवेश कर चुके होंगे और 2023 में होंगे। तो 2019 से लेकर के 23 का जो दौर है, ये फॉर्म 2018 के अंत में निकला था, 2019 के पहले माह में इसकी परीक्षा कराई गई थी। तत्पश्चात स्टेज सेकंड पे तो मैं अभी बात ही नहीं कर रहा हूं, केवल ओबीसी कैटेगरी का 91 मार्क्स था, एससी कैटेगरी का 88 मार्क्स था, एसटी की कोई वैकेंसी थी नहीं इस पे। अब देखिए, अब अगर आप लोग Group C के विद्यार्थी हैं तो Group C के विद्यार्थियों का अनरिजर्व्ड कैटेगरी में 126.8833 अंक तक मेरिट गई थी और ओबीसी कैटेगरी के विद्यार्थियों को 119 अंक लाने पर इसकी मेरिट क्रॉस आउट मानी गई थी। ये मेरिट है पिछली बार 2018-19 का। चौंक गए ना, यही मेरिट थी, ये सत्य है, इसका आप परिणाम खुद भी देख सकते हैं। इसकी डिटेल में वीडियो कल संदीप सर, आदरणीय संदीप सर आपके सामने लेकर के आएंगे, तो वहां से देखिएगा। और मैं आपके और भी प्रश्नों का उत्तर देता हूं, डिटेल में समझिए, सब कुछ बताऊंगा, आराम से देखते रहिए। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, आपको हिंदी पढ़ना है, अंग्रेजी पढ़ना है, जनरल स्टडी पढ़ना है, गणित पढ़ना है। ये सब परीक्षाएं आपकी 100 अंकों की हैं। आप किसी भी पद के लिए अप्लाई किए होंगे, 100 अंकों की परीक्षा आप दे रहे होंगे। आप में से ज्यादातर भाई बहन ऐसे होंगे जिनको स्टेनो का अच्छा जानकारी होगा हिंदी में, वो हिंदी स्टेनो डाले होंगे और Group C भी डाले होंगे, जिसमें आप क्लर्कियल क्रेडिट के लिए आप तैयार हो रहे होंगे। निश्चित तौर पर स्टेनोग्राफर वाले जो विद्यार्थी हैं, हमारे अभ्यर्थी हैं, वो जरूर क्लर्कियल कैडेट का फॉर्म डाले होंगे Group C का, मैं ऐसा मान के चलता हूं। अब दूसरी बात, जो अंग्रेजी वाले होंगे वो भी, हिंदी वाले होंगे वो भी Group C में। तो Group C में लगभग लगभग एक भारी भीड़ होती है जो दोनों के लिए तैयारी कर रही होती है और दोनों में से किसी में भी हो जाए। हाँ, एक नन्हा सा दिया बेहतर है अंधेरे से, तो इसके आधार पर आप लोगों ने दोनों फॉर्म डाला ही होगा, ये मैं मान के चलता हूं, ज्यादातर अभ्यर्थी ऐसा करते हैं। ग्रुप डी के लिए जो ठीक ठाक विद्यार्थी है वो थोड़ा सा अगर ठीक ठाक परीक्षाओं में आगे कर भी रहा है तो वो नहीं कूद के जाता, लेकिन फिर भी लगभग कुल अभ्यर्थियों का 50% भाग वहां भी जाता है फॉर्म भरने के लिए। तो आइए देखते हैं कैसे होगा चयन। 90 मिनट आपको मिलेंगे, प्रत्येक एक अंक का प्रश्न होगा और प्रत्येक जो है आपका हिंदी में भी 25, अंग्रेजी में भी 25, जनरल स्टडी में भी 25, गणित में भी 25, ऐसा एक अनुमान है पुरातन प्रश्न पत्र के आधार पर। हालांकि इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि आपके नोटिफिकेशन में ऐसी कोई बात की नहीं गई है कि हम उसका डिवाइडेशन कैसे करेंगे। 2018-19 के पेपर के आधार पर हम अनुमानित तौर पर ऐसा मानते हैं कि ये 25-25 का रेशियो लेकर के चलेंगे, क्योंकि पिछली बार ऐसा ही हुआ था।
देखिए, मैं एक एक की बात कर लेता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपके सामने बता दूं। देखिए, यहां पर मैंने एक क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है, कितनी मेहनत करें। तो एक शब्द में तो इसका जवाब ऐसे ही दिया जा सकता है कि जितनी बन पड़े उतनी मेहनत करें, क्योंकि ढाई तीन महीनों की मेहनत पर अगर कोई सबसे अच्छी नौकरी आपको मिल सकती है तो वो केवल और केवल हाईकोर्ट की ही नौकरी है, जिसमें नौकरी तो नौकरी, एक सम्मान, एक पद, एक जो है आधार आपको मिल जाता है आगे बढ़ने का। हमारे बहुत से ऐसे भाई बहन हैं जो इन पदों पर बैठ करके आगे की तैयारी करके पीसीएस जैसी परीक्षाओं में भी अपना भाग्य आजमा रहे हैं और कईयों का भाग्य उदय भी हुआ है। बहुत सारे भाई बहन इन पदों पर बैठ करके आरओ एआरओ की परीक्षा में भी अपना भाग्य आजमाए और उनका भाग्योदय भी हुआ है। आपका भी हो सकता है, क्योंकि एक बड़ी सुनहरा अवसर होता है आपके सापेक्ष, जिसमें आपको ये अवसर दिया जाता है कि आप सभी प्यारे भाई बहन इसमें आकर के एक अच्छी नौकरी, नौ से पांच की नौकरी, जिसमें आपको एक समय दिया जाता है कि आप आइए घर पे इत्मीनान से फिर अपनी अपने आगे की पढ़ाई पर आप काम कर सकते हैं और उस पर आगे भी बढ़ सकते हैं। केवल यही आपका भविष्य रुक नहीं जाता है, यह भी एक बड़ा मौका हो सकता है। इससे अच्छा और क्या होगा परीक्षा के लिए। अब देखिए, हिंदी एक ऐसा विषय है जहां पर अगर आप निरंतर केवल इतना कर दें कि आप जो विद्यार्थी हमसे जुड़े हुए हैं उनकी कक्षाएं चल रही हैं, पूछिए आप कमेंट बॉक्स में, वो कमेंट करके खुद ही बताएंगे आपको। तो पूछेंगे तो पता चलेगा कि जिस तरह से आपको हमारे यहां पढ़ाया जा रहा है, जिस तरह से आप लोग जुड़े हुए हैं, आपको पूर्ण अंक मिलेंगे। मतलब कि पूरा का पूरा 25 प्रश्न आप आराम से अटेम्प्ट कर पाएंगे। अगर मैं रेशियो को इस तरह से डिवाइड करता हूं कि ये 25-25 में डिवाइड हो रहे हैं, 25 में आप 25 पूरा पूरा करके आएंगे और करके आना भी पड़ेगा, ये भी जान लीजिए। करके नहीं आएंगे तो आप एक प्रश्न गलत करने के बदौलत इनमें से इनमें से और इनमें से भी सबसे ज्यादा मैं आपको बता दूं कहां, जो हिंदी का अच्छा अभ्यर्थी है वो अंग्रेजी में है कमजोर, जो विद्यार्थी ठीक ठाक जानकार है जनरल स्टडी का वो तो ठीक है, लेकिन जो नहीं है वो बिल्कुल नहीं है, वो केवल लूसेंट तक सीमित है कि उतना ही जानते हैं, गुरु अगर फंस गया तो फंस गया, नहीं फंसा तो जय श्री राम, इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं आता है। तो उसी तरह से आप आगे बढ़ेंगे, ये मैं मान के चलता हूं। मैं इसी आधार पर आपका अवलोकन भी कर रहा हूं, इसी आधार पर आपको उत्तरोत्तर विकास की श्रेणी में अभी इधर दिखाऊंगा कि कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं। तो आप देखिएगा यहां पर जब मैं बात हिंदी की करता हूं तो मैंने कहा भैया 25 प्रश्न आप पूरा करेंगे। करना क्या है, केवल आपको हमारी कक्षाएं लेनी है लगातार बेहतरीन तरीके से। लाइव आएंगे, लगातार लाइव पढ़ेंगे, प्रश्न प्रहर चलेगा, बात करेंगे, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, आप उत्तर देंगे और पढ़ाने के बाद जब आप प्रश्न पूछेंगे तो मैं उत्तर दूंगा। क्लास नोट्स कंप्लीटली बनवाई जाएगी, क्लास में आपको जो पढ़ाया जाएगा उसकी नोट्स आप बनाएंगे और बदले में हम आपको प्रिंटेड नोट्स भी भेजेंगे, उसको आपको पढ़ना है। उसके अलावा बाहर से आपको कोई जो है दकियानुसी चीजें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। प्रश्न फंसेगा, लगातार आप हमारा देख पा रहे होंगे कि लगातार जो हमने मैराथन कक्षाएं चलाई हैं, जो हमने क्लासेस ली हैं, उसमें से आपको प्रश्न परीक्षा में देखने को मिले हैं। एक, एक इसमें एक लंबा अनुभव होता है, एक लंबा अनुभव के आधार पर मैं ये बात कह पा रहा हूं, मैं यूं ही कोई बात आपसे नहीं कर रहा हूं।
अंग्रेजी में भी अजय सर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहे हैं, जो विद्यार्थी दो तीन काम कर ले, रेगुलर सर के साथ जुड़ के पढ़ लीजिए और सर आपको बताते भी होंगे कि कैसे आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, जैसा कि आप लोगों का देखने को भी मिल रहा है कि आप लोग बहुत पसंद भी कर रहे हैं चीजों को। तो देख रहा हूं कि आप अगर लगातार निरंतर कक्षा कर रहे हैं और कक्षा के साथ आप निरंतर अभ्यास कर रहे हैं, देखिए निरंतरता एक ऐसा गुण है जो किसी भी व्यक्ति को, मतलब आपने सुना ही होगा कि करत करत अभ्यास से जड़ मत होई सुजान, और रसरी आवत जात है सिल पर करत निशान। तो आपको निश्चित तौर पर यह बात पता होगी कि यदि एक बूंद एक स्थान पर लगातार गिर रही है, टप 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 टप, तो एक न एक दिन वो धरती पर छिद्र करेगी ही करेगी, रखे हुए पत्थर को फाड़ के अलग करेगी ही करेगी। तो आप में से अधिकतर विद्यार्थियों की अंग्रेजी है कमजोर, और उस कमजोरी में मैं ये मान के चलता हूं कि इसमें आपको 20 प्रश्न करना ही करना है दोस्त। इतना अगर आप नहीं करेंगे तो आप लड़ाई से हैं बाहर। इतना आप करके आइए अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए। देखिए इसकी बात अभी थोड़ी देर बात करेंगे। गणित, मैंने कहा ना आदरणीय संदीप सर गणित पढ़ाते नहीं सिखाते हैं, तो अगर आप इसमें भी कमजोर हैं तो आप इसमें भी मेहनत करके बहुत अच्छा कर सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों। आप इसमें भी लगातार कक्षाएं लीजिए, प्रत्येक चैप्टर की सीट आपको भेजी जाती है, उस सीट के आधार पर आप अपना अवलोकन करिए। उदाहरण के लिए सर ने यदि आपको क्या कर दिया, गणित पढ़ाया, गणित में आपको नंबर सिस्टम पढ़ाया, अब नंबर सिस्टम का सर ने आपको क्या भेज दिया कि भैया ये आपको नंबर सिस्टम का हमने सीट भेजा, आप इसको सॉल्व करिए। पढ़ाने के बाद आप अपना अवलोकन, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि आपने खुद पर कितना काम किया है, ये परीक्षा इस बात का द्योतक है, ना कि इस बात का द्योतक है कि फॉर्म भर दिया है। फॉर्म भरने वालों का चयन नहीं होता है, परीक्षा में बेहतर करने वालों का चयन होता है। और बेहतर करने वालों में दो तरह के विद्यार्थी होते हैं, एक जो निरंतर बड़ी परीक्षाओं में भाग ले रहे हैं, असफल हो रहे हैं, वो आपको पटकनी देने के लिए आएंगे, और दूसरा जो शायद अपने जीवन की पहली परीक्षा दे रहा हो लेकिन इतना सुदृढ़ता के साथ अध्ययन करके आया हो कि किसी से भी पटकनी नहीं खा रहा है। तो इस दो तरीके के विद्यार्थी ही इसमें चयनित होते हैं। बीच में जो औसत विद्यार्थी हैं, जिनको ये भ्रम होता है कि मैं अच्छा कर ले जाऊंगा, और इस भ्रम में वो अपना समय काट लेते हैं, इधर उधर की चीजों में फंस करके अपने आप को बर्बाद कर लेते हैं, वो हमेशा आउट ऑफ स्टेशन हो जाते हैं। यहां से ये परीक्षा आपका एक स्टेशन है, यहां से आप हमेशा बाहर होंगे। तो औसत विद्यार्थी ज्यादा मेहनत करें क्योंकि वो ना नीचे हैं ना ऊपर हैं।
न वो बर्बाद हो सकते हैं, ना वो आबाद हो सकते हैं, वो बीचों बीच एकदम खड़े हुए हैं। उनको अधिक मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर वो थोड़ा सा मेहनत कर देंगे तो ऊँचे वाले पायदान पर चले आएँगे तो उनको थोड़ा मेहनत करने की आवश्यकता है और प्रैक्टिस ही आपको चयनित करा सकती है। यहाँ पर भी देखिए, गणित में तो गणित जैसे अंक मिलते हैं, मैं ये तो कह नहीं सकता कि यहाँ गणित जैसे अंक मिलेंगे। यहाँ तो आपने सही उत्तर दिया और इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता कि आपने बढ़िया से पढ़ा है तो वहीं परीक्षा हॉल में बैठ के ही आपको पता चल जाएगा कि इसका उत्तर ये है और ये कोई माइक लाल काट नहीं सकता, इसमें तो हमारा नंबर पता है, इसको तो कोई काट नहीं सकता है, इसमें तो हमारे पूरे 25 के 25 हम लेकर के घर जा रहे हैं, ये तो हमारा प्लस पॉइंट है। और अगर इसमें आपने पूर्ण अंक ले आ दिया और इसमें भी पूर्ण अंक ले आ दिया तो आपने बाकी विद्यार्थियों से लीड ले ली है, आप तो क्वालिफाई होना तय है आपका, आपको अब कोई रोक नहीं सकता है दोस्त। अब इसमें आप जितना कर पाए करें, ये आपकी मेहनत होगी और आपकी किस्मत होगी। आपका पढ़ा हुआ चीज़ फंस गया, काम कर ले जाएँगे, आपके पढ़े हुए रूल्स हैं, आपके उसमें चीज़ें आ गई, आप कर ले जाएँगे, आप अच्छा कर ले जाएँगे, आपका काम हो जाएगा, फिर तो चल निकली बात, है ना। तो एकदम इसी तरह से आप यहाँ पर भी अगर आते हैं तो मैं गणित में ये मान के चलता हूँ कि हमारे विद्यार्थी जो है वो 22-23 नंबर तो आराम से ले आएँगे। एक आध प्रश्न की अगर गलती मैं मान लूँ तो 22-23 नंबर तो आराम से आप लेकर के आएँगे ही आएँगे, बल्कि 25 लेकर के आएँगे। जो विद्यार्थी हमसे जुड़े हुए हैं, जो आदरणीय संदीप सर को देख रहे हैं, पढ़ते हैं, वो जानते हैं कि 25 में 25 हमारा आएगा, इसीलिए वो जुड़ रहे हैं और आप भी जुड़िए। देखिए जनरल स्टडीज की बात करें तो यहाँ पर पूरी की पूरी टीम, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक बड़ी जबरदस्त टीम के माध्यम से आपको चीजें देखने को मिलेंगी और उस टीम के द्वारा आपको पढ़ने को मिलेगा। जैसे कि अभी पॉलिटी देखिए आदरणीय केजीएफ सर पढ़ा रहे हैं यहाँ पर, साइंस आपको आदरणीय एनके सर के द्वारा आपको उपलब्ध कराई जा रही है और पूरी की पूरी जीएस आपको मिलेगी। मतलब आप देखिए साइंस की कक्षाएँ पूरी पूरी आपको मिल रही हैं, पॉलिटी कंप्लीट आपको मिल रही है, हिस्ट्री आपको कंप्लीट दी जा रही है, ज्योग्राफी आपको कंप्लीटली दी जा रही है। अब इसमें बच क्या रहा है आपको अलग से करने के लिए? सारे तथ्य तो आपके सामने उलट करके दे दिए गए हैं, बचता कुछ है नहीं अलग से करने के लिए, बस आपकी मेहनत और चयन, इतनी चीजें ही रह जाती हैं, बीच में कुछ बचता नहीं है। तो इसी प्रकार आप चयनित हो सकते हैं। सारी चीजें आपको आपके विषय विशेषज्ञ, विषय अध्यापक आपको बताएँगे ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। थोड़ा सा और आगे बढ़ना चाहूँगा। विद्यार्थियों का एक प्रश्न बड़ा ताबड़तोड़ पूछा जा रहा है कि सर थोड़ा सा टाइपिंग के बारे में बताइए। कुछ अभ्यर्थी तो ये मान के चलते हैं कि टाइपिंग हमारे परीक्षा का चयनित होने का एक हिस्सा है, लेकिन कुछ ऐसा नहीं मानते। तो जो नहीं मानते उनको ज्यादा तकलीफ होती है। लगभग दो माह की, डेढ़ दो माह की एक कठिन तपस्या के बाद आप टाइपिंग सीखते हैं और जो विद्यार्थी लगातार टाइपिंग कर रहे हैं उनको मैं कुछ सलाह देना चाहूँगा। बाकी इस पर मैं एक अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा, पूरा डिटेल वीडियो लेकर के आऊँगा टाइपिंग से रिलेटेड। देखिए सबसे पहली चीज कि अगर आप लैपटॉप में टाइपिंग करते हैं तो छोड़ दीजिए, आज से ही कीबोर्ड में टाइपिंग करना शुरू करिए। लैपटॉप में ही एक कीबोर्ड अटैच कर लीजिए और कीबोर्ड के माध्यम से टाइपिंग करिए, वहाँ पे आपकी स्पीड अच्छी आएगी। होता क्या है ना कि अगर आप कीबोर्ड पे टाइपिंग कर रहे हैं, उसके खटखट की आवाज से आप जो है ना थोड़ा सा आभासित हो जाते हैं, अभ्यासित हो जाते हैं।
क्योंकि जब आप परीक्षा हॉल में जाते हैं ना तो लगातार 50-100 विद्यार्थियों की जब टाइपिंग की आवाज़ आपके कानों में आती है ना तो आपको लगता है कि यार बगल वाला ज़्यादा अच्छी टाइपिंग कर रहा है, मेरा नहीं हो पा रहा है और मैं तो फेल हो गया। टाइपिंग के दौरान, क्योंकि मुख्य परीक्षा क्वालिफाई करने के बाद जब आप टाइपिंग के लिए आगे बढ़ते हैं तो आपके पास सोचने का अवसर नहीं बचता। अब या तो आर या तो पार वाली लड़ाई है गुरु। अब या तो आपका चयन हो जाना है टाइपिंग के बाद आप नौकरी पे बैठ जाएँगे, और या तो सब बर्बाद हो जाएगा, बहुत ताना मारेगा, समाज आपको बर्बाद कर देगा, आपके घर वाले आपको जीने नहीं देंगे, आपकी अपनी अंतरात्मा आपको कुरेदने लगेगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल इतना डाउन हो जाएगा कि आईने के सामने आप नहीं खड़े हो पाएँगे। दो ही रास्ते होते हैं ऐसी स्थिति में। और अब आप करें तो क्या करें, मरता क्या ना करता। तो कुल मिलाकर के अब यहाँ पे आपको मेहनत करना पड़ेगा, ज़बरदस्त मेहनत करनी पड़ेगी। जब आप थोड़ा सा अच्छा करने लग जाइए, सीख लीजिए, तो आपके अपने जो और इष्ट मित्र तैयारी कर रहे हैं उनके साथ कंपटीशन के भावना के साथ तैयारी में आइए और उनको अपने घर पर बुलाइए, एक साथ बैठिए और टाइपिंग करिए। उस खटखट की आवाज से आप प्रेरणा लीजिए कि वो अच्छा कर रहा है तो मैं और अच्छा करके दिखाऊँगा। लेकिन इस प्रेरणा में तीन बातों का ध्यान रखिएगा कि कहीं इस प्रेरणा में आप जो है सटीकता का ध्यान न भूल जाइएगा। मतलब एकदम सटीक आपको टाइपिंग करनी है, एक्यूरेसी का बहुत ध्यान देना है। और एक्यूरेसी में एक चीज बच्चों का सवाल बहुत ज्यादा आता है कि सर क्या बैक स्पेस अलाउ होगा कि नहीं, तो मेरी जानकारी में अधिकतर सरकारी परीक्षाओं में बैक स्पेस अलाउ होता है। लेकिन यहां एक सबसे बड़ी समस्या यह है कि आप इतना बैक स्पेस ना कर दीजिएगा कि आपकी एक्यूरेसी 80% आ जाए, आप ऐसे भी लड़ाई से बाहर हो जाएंगे, कोई मतलब ही नहीं निकलेगा दोस्त, आपका कोई मतलब नहीं निकलेगा। इसलिए इस पर बहुत ज्यादा विशेष बल नहीं देना कि यार बैक स्पेस अलाउ है तो खूब बैक स्पेस मारते चले जाएंगे। एक्यूरेसी का बहुत ध्यान देना, मेंटेन करके रखना है उसको स्टार्टिंग से ही। अच्छा, सरल चीजों से शुरुआत करिए, छोटे बच्चों की पुस्तकों को ले लीजिए, उससे शुरुआत करिए। और स्पेशल कैरेक्टर वाली चीजें परीक्षाओं में कम दी जाती हैं, थोड़ा सा आपको तो ध्यान रखिएगा, इसको आप अच्छा कर सकते हैं। देखिए एक और प्रॉब्लम आती है कि सर मंगल पे करें कि कुर्ती देव पे करें। मेरा मानना है जिन विद्यार्थियों को हम लोग लगातार पढ़ाते आए हैं, ऐसा वो बताते हैं कि सर अगर लगातार कुर्ती देव पे ही हम लोग टाइपिंग करना शुरू करें तो स्टार्टिंग थोड़ी सी कठिन होती है मंगल के मुकाबले, लेकिन इसमें आपके अवसर बहुत अधिक होते हैं क्योंकि यही डिमांड में है, इसी में हम लोग टाइपिंग करते हैं। बाकी मैंने कहा कि मैं इस टाइपिंग को लेकर के एक अलग से पूरा बहुत डिटेल वीडियो बनाऊंगा 20 मिनट का, और आपको एक एक चीज स्क्रीन पर दिखाते हुए बात करूंगा कि कैसे आप चीजों को और अच्छा कर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी बात मैंने आपको समझा दिया है। और एक चीज, अब इसमें कुछ बचा नहीं है, विषयों से संबंधित सारी कक्षाएं चल रही हैं, आप इनमें से किसी भी नंबर पर फोन करके अपने एडमिशन के लिए वार्ता कर सकते हैं, अपना एडमिशन सुनिश्चित करा सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपको और किन किन नई चीजों की जानकारी चाहिए हाई कोर्ट से संबंधित, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, जरूर वीडियो बनाऊंगा उस पर। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। एक वीडियो आपको और बहुत जल्दी मिलने वाली है जिसमें हम आपको बताएंगे प्रीवियस ईयर की कट ऑफ कितनी थी, आपको और कितनी मेहनत करनी चाहिए। बस इतना कहना चाहूंगा कि यदि आप उत्साहित हैं और उत्साह के साथ मेहनत कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। जय हिंद, जय हिंदी, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए प्यारे विद्यार्थी।